केदारनाथ धाम यानी भगवान शिव की पावन स्थली, जहां देश के प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंगों में से एक केदारनाथ धाम में भगवान शिव लिंग रूप में विराजमान है। यहां पहुंचने वाले श्रद्धालु कण कण में भगवान शिव की उपस्थिति की अनुभूति करते हैं। उत्तराखंड राज्य के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित तीन तरफ विशालकाय पहाड़ों से घिरा केदारनाथ धाम लाखों करोड़ों भक्तों की आस्था का प्रतीक है। भगवान शिव के इस धाम की कहानी बेहद अनोखी है। मान्यताओं के अनुसार पांडवों ने केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग के प्राचीन मंदिर का निर्माण कराया था। बाद में आदि शंकराचार्य ने इसका जीर्णोद्धार कराया। लेकिन तब क्या हुआ जब केदारनाथ के बंद दरवाजे खोलने पर अंदर जो मिला उसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आप भी बाबा केदारनाथ के भक्त हो जाएंगे और इस चमत्कार को देखकर भारत सरकार के भी पैरों तले जमीन खिसक गई। इसके बाद जो ऐलान किया गया उसे जानकर आपके होश उड़ने वाले हैं। तो आज की वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो बाबा केदारनाथ को मानते हैं। कृपया करके अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें और जो भी बाबा केदार के भक्त हैं वो कमेंट सेक्शन में जय श्री केदार हर हर महादेव ज़रूर लिखें ताकि उन्हें मनोवांछित इच्छा का फल प्राप्त हो सके। वहीं दोस्तों, ऐसा क्या निकला केदारनाथ मंदिर के बंद दरवाजे में से जिसे देखकर सबके होश उड़ गए। आज की ये चमत्कारी घटना वो सच सामने लाने वाली है। जब बाबा केदारनाथ के कपाट खोले गए तो उस बंद कमरे को भी खोला गया जिसका इतिहास 60 साल पुराना था। लेकिन सवाल ये उठता है कि केदारनाथ के समीप मौजूद इस कमरे को 80 सालों से आखिर क्यों नहीं खोला गया? क्या है इस घटना के पीछे का रहस्य? ऐसा कहते हैं कि बात है उन्नीस सौ सैंतालीस की, जब भारत को नई नई आज़ादी मिली थी। तब भारतीयों में कुछ तौर तरीके नहीं थे क्योंकि उन्हें गुलामी की आदत हो चुकी थी। उस समय कई भारतीय पौराणिक मंदिर भी विलुप्त थे और केदारनाथ मंदिर हिम तबाही के कारण 400 वर्ष बर्फ में गुम हो चुका था। किसी को इस बात का अंदाज़ा तक नहीं था कि हिमालय की उन वादियों में इतना पवित्र हिंदू तीर्थ जिसे चार धामों में से एक माना जाता है वो होगा। लेकिन जैसे जैसे आज़ादी को 4 से 5 साल हुए वैसे वैसे भारत का संविधान सुधरता रहा और बदलाव की नई तस्वीर दिखना शुरू हो गई। देश में हिंदुत्व भी जाग चुका था और चारों तरफ अलग अलग हिंदू मंदिरों को नया आकार दिया जा रहा था। मुगलों के शासन में तकरीबन हजार हिंदू मंदिर तोड़े गए थे जिनके पुनर्निर्माण का कार्य भारतीय सरकार ने शुरू किया, जिससे हिंदुओं की भावनाओं को एक नया आयाम मिला। उस समय सोनप्रयाग से केदारनाथ तक पैदल की यात्रा की जाती थी, लेकिन जो भी भक्त बाबा के दरबार में पहुंचता था वो बहुत ही कठिन रास्तों को पार करके सच्ची भक्ति भाव से ही बाबा के दर्शन कर पाता था। जिसके बाद जो भी चढ़ावा बाबा केदारनाथ को आता था, छह महीने के लिए मंदिर के कपाट बंद करने से पहले उसे मंदिर के समीप एक बंद कक्ष में रख दिया जाता था ताकि अगले छह माह तक वो एकदम सुरक्षित रहे। जिसके बाद छह महीनों के लिए बाबा केदारनाथ के दरवाजे बंद हो गए और जब छह माह के पश्चात वो दरवाज़ा खोला गया तो वो चढ़ावा गायब हो चुका था।
ऐसे में लोगों का मानना था कि छह माह के भीतर जहां इतने बर्फीले माहौल में कोई केदारनाथ आने की सोच भी नहीं सकता, वहीं मौका पाकर कुछ डाकुओं ने अपनी मर्यादा तोड़ते हुए बाबा केदारनाथ कैसे चढ़ावे को चुराया। ये घटना है सन उन्नीस सौ सत्तावन की, जिसके बाद इस दरवाजे पर ताला लगा दिया गया, जो कि मंदिर से तकरीबन 500 मीटर की दूरी पर स्थित है। और इसके बाद जब भी कोई चढ़ावा मंदिर को आता तो उसे सुरक्षित तौर पर पुजारी के पास या कहीं किसी के घर में ही रखा जाता था और वो बंद दरवाज़ा उसके बाद फिर कभी नहीं खोला गया। लेकिन समय बदलता गया और बदलते दौर के साथ केदारनाथ मंदिर में विकास की रफ्तार तेज़ गति से बढ़ी। चारों ओर घर बन गए, होटल रेस्टोरेंट बन गए, रुकने की उत्तम व्यवस्था बन गई, लेकिन वो बंद दरवाज़ा कभी नहीं खुला। कुछ होटल के मालिकों ने उस जगह को हड़पने के लिए उस बंद कमरे को तुड़वाने की भी कोशिश करी, लेकिन कुछ ऐसे चमत्कार हो जाते हैं कि वो बंद कमरा कभी नहीं खुल पाया। इसके बाद महादेव की मर्जी मानकर उस बंद दरवाजे से सभी लोग दूर रहे और उसे किसी ने भी नहीं छोड़ा। लेकिन 2013 में केदारनाथ धाम को बाढ़ की त्रासदी का सामना करना पड़ा। ग्लेशियर का एक बहुत बड़ा हिस्सा पिघल जाने के कारण पूरे केदारनाथ को धाम को बाढ़ की चपेट में आना पड़ा और जितना भी विकास हुआ था, जितनी भी सुविधा थी, तभी उस बाढ़ के साथ बह गई और केदारनाथ मंदिर के पीछे एक विशालकाय पत्थर रख जाने के कारण मंदिर का बाल भी बांका नहीं हुआ। और साथ ही साथ वो कमरा जो सालों से बंद पड़ा था वो भी महादेव के चमत्कार से एकदम सुरक्षित था, जिसके एक से दो साल तक कोई भी व्यक्ति बाबा केदारनाथ के धाम नहीं पहुंचा। दो से तीन साल पुनः धाम को सुधारने में चले गए, लेकिन एक बार फिर भक्तों ने अपना जोश दिखाया और एक एक करके एक दूसरे को हिम्मत देते हुए बाबा केदारनाथ के धाम में पुनः जाना शुरू किया। लेकिन अभी तक किसी को भी उस कमरे की सच्चाई के बारे में पता नहीं था। सब लोग मानते थे कि उसके अंदर जो खजाना था वो चोरी हो चुका है और वो कमरा पूरी तरह से बंद है, उसे आज तक किसी ने नहीं खोला। उस दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। लेकिन 2024 में कुछ ऐसा हुआ जिसे सुनकर आपके होश उड़ने वाले हैं। आखिर जब हमने उस दरवाजे को 60 साल बाद खोला, आखिर क्या निकला उस दरवाजे के अंदर? दरअसल 2024 में कपाट खुलते ही बाबा केदारनाथ के धाम में लाखों श्रद्धालुओं की भीड़ लग गई, जिस वजह से कई दुकानों को मार्ग से हटाया गया ताकि केदारनाथ मंदिर का प्रांगण बढ़ाया जा सके। इसके बाद सरकार की नज़र उस बंद कक्ष पर पड़ी जो केदारनाथ मंदिर से 500 मीटर की दूरी पर था और उसे बंद कक्ष को जगह बढ़ाने के लिए हटाने के आदेश दिए गए। लेकिन पहले उस बंद कक्ष के दरवाजे को खोला गया ताकि अंदर की स्थिति का अनुमान लगाया जा सके। और जब सरकार ने उस बंद कक्ष का ताला खोला तो अंदर का नज़ारा देखकर सबके रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि अंदर तकरीबन 2000 का चढ़ावा मौजूद था। लेकिन चौंकाने वाली बात दोस्तों ये थी कि वो सारे ही नोट तकरीबन 60 वर्ष पहले के लग रहे थे।
तब सबके मन में एक ही सवाल था कि आखिर उस बंद कक्ष के अंदर इतने पुराने नोट सिक्के कहाँ से आए। इसकी जानकारी लेने के लिए केदारनाथ के सबसे उम्र दराज पंडित को बुलाया गया और जब उन्होंने कक्ष के बारे में अच्छी तरह से सुना तो अपने पूर्वजों की पीढ़ी अनुसार उन्होंने बताया कि बात है उन्नीस सौ सत्तावन की। देश को आज़ाद हुए कम ही समय हुआ था। उस समय मेरे दादाजी बाबा केदारनाथ धाम में पूजा किया करते थे। हम उनकी तीसरी पीढ़ी हैं जो आज भी बाबा केदारनाथ की पूजा करती है। उस समय बाबा केदारनाथ को साल भर में काफ़ी अच्छा चढ़ावा आया था, जिसे सुरक्षित रखने के लिए इस बंद कक्ष में रख दिया गया। लेकिन छह माह के बाद जब दरवाज़ा खोला गया तो वो चढ़ावा गायब हो चुका था। इसके बाद खुद दरवाजे को बंद कर दिया गया। लेकिन अगर वो चढ़ावा चोरी हो गया था तो आखिर आज कितने सालों बाद वो चढ़ावा यहाँ कैसे आया? सभी लोग बड़े हैरान थे क्योंकि ये सारा चढ़ावा तो चोरी हो चुका था। लेकिन 2024 में जब ये चमत्कार हुआ तो सभी के पैरों तले जमीन खिसक गई। कुछ लोगों का कहना था कि ये बाबा केदारनाथ का चमत्कार है, तो कुछ लोगों का कहना था कि चोरों को उनकी गलती का एहसास हो जाने के कारण उन्होंने कुछ समय बाद पुनः चढ़ावा मंदिर में रख दिया। लेकिन किसी को भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था, जिस वजह से इतने साल बीत गए। चाहे जो भी हो दोस्तों, लेकिन महादेव की कृपा से साठ साल बाद भी बंद कक्ष को खोला गया और उसमें महादेव का एक बहुत बड़ा चमत्कार सबको दिखाई दिया। इस पूरी घटना को लेकर आप क्या विचार रखते हैं, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। हमें आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। साथ ही आपको बता दूं कि दोस्तों, चोरी करना, गलत कार्य करना, झूठ बोलना, ये कुछ ऐसे कार्य हैं जिनका बाहर आना तो लाजमी है। आप चाहे इन चीज़ों को कितना भी छुपा लें, कितने भी झूठ बोलकर छुपा लें, लेकिन अगर आपने कहीं पर चोरी की है या किसी से झूठ बोला है या कुछ भी गलत काम किया है तो वो एक ना एक दिन सबके सामने आ ही जाता है। क्योंकि हम सोचते हैं कि हमें कोई नहीं देखता, लेकिन वो भगवान सब देखता है और सबके कर्मों का हिसाब इसी जन्म में होता है। तो ऐसे में अच्छे कर्म करें और अच्छे फल को प्राप्त करें। इसी के साथ वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।